अमेरिका में कोरोना वाइरस का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है अमेरिका में इस वाइरस की चपेट में आने से मरने वालों का अंकड़ा 10,000 को पार कर चुका है जॉन्स हॉपकिन्स इरिवासिटी ने ये बताया कि अमेरिका में कोरोना वाइरस की संक्रमन के चलते अब तक 10,000 से अधिक लोग मर चुके हैं अमेरिका में कोरोना वाइरस से मरने का पहला मामला जनवरी में सामने आया था जॉन्स हॉपकिन्स के आंकडों के मुताबिक पिछले 24 घंटे की अगर बात करें तो अमेरिका में 1105 लोगों की जान गई है वहीं सरकार ने 12 जरूरी दवाओं और 12 एक्टिव एपियाई के निर्याद पर लगी रोग को हटा दिया है पेरसिटा मॉल के निर्याद पर बैन जारी रहेगा हलांकि अमेरिकी राश्रपती डोनल्ड ट्रॉंप ने प्रधान मंतुरी नरेंडर मोदी को फोन कर कोरोना के इलाज में उपियोगी मलेरिया की जस्दवा यानि कि हाइड्रोक्सिक लोरोक्वीन के निर्याद का अनुरोध किया था अभी उस पर कोई निर्णा नहीं लिया गया है